लखीमपूर खीरी में एक बार फिर हमारे अन्यदाता ने बैंक का करजा नाच शुका पाने और बैंक के अधिकारियों द्वारा परिशान करने के चलते आम के पेट से लटक कर अपनी जीवन लिला समात कर ली एक बार फिर हमारे सरकार के बड़े बड़े दावे फेल साबित हो गए यह वही अन्यदाता है जो खेतों में हर तोड मेहनत कर फसल लगाता है आपको बता दे कि यह पूरा मामला लखिमपूर खीरी जिले के मेलानी थाना शीतर की कुकरा ग्राम के ग्रांट नमबर तीन का है जहां पर 40 वर्षिय किसान दीदार सिंग ने आम के पेड में फंदा लगा कर आसमात्या कर ली किसान दीदार सिंग के पिता बलदेश सिंग ने अपनी 4 एकड जमीन पर 5,67,000 का करज इलापास बैंक से लिया था पिता की इम्रत्य होच आने के बाद बैंक वालों ने वह करजा बेटे के नाम ट्रांसफर कर दिया उसके परशाद बैंक वाले लगातार दीदार सिंग पर बैंक का करजा चुकाने का दवाब बना रहे थे वहीं दुसरी तरफ दीदार सिंग को चीनी मिल में भेजा गया गन्ने का पूरा भुकता ना होने के चलते दीदार सिंग काफी परिशान थे और बैंक वाले लगातार उस पर कर सुकाने का लगातार दवा बना रहे थे इसके चलते परिवार का कहना है कि दीदार सिंग लगातार मांसिक रूप से परिशान थे आज जब उसकी पत्नी और दोनों पुत्र खेट पर काम करने के लिए गए तो दीदार सिंग ने आम की पेड़ से फंदा लगा कर आत्मा अत्या कर ली किसान दीदार सिंग की आत्मा अत्या की सूशना जब परीजन को लगी तो घर में कहराम मच गया उसकी पत्नी दो बेटे और पुत्री का रो रो कर बुरा हाल है वही जिला दीकारी शेलेंदर सिंग ने बताया कि मामले की जाच कर अगर कोई दोशी है तो उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कारवाईज की जाएगी लोगों ने परेशन कि जाएगा इस बैंका कर जाता इस पहसल तीन चार दफा मर गया और इसलिए नहीं भुखतान कर पाए बल्देव सिंग को थे बल्देव सिंग उनके पिता जी थे जिदार सिंग के अच्छा गटना कब हुई है एपरसा गटना कब हुए एपरसा गटन फिर किसको सुचना जिये थे बाद में घटने के जब गुरदोरा से शाची जी आये तो उसमें सामने देखा कि दरामतर पे लड़का हुआ समिलाम से कोई नोटिस बगेरा इथी आपके पास ने नोटिस बगेरा कुछ नी पहले आया इजा वही लोग आये थे उच्छा अब अब इस बीए नोटिस नहीं था और किस बैंक था बश्यक्या और तो सोसाइटी था कितना था लगवा सटी कनफर्म तो नहीं यह और बिजली का बिल था सी हजर पे वो कितना पुराणा था बिल बल्देव सिंह के नाम पे था पुराना उनका वहां से कौन करमचारिया इसे ब्रस्पाल से कहां के निवासिय आए तो क्या घटना हो गया थी है कौन बैंक से आया था कितना पुराना था काफी कितने लबक साल हो गया अच्छा और किसी बैंक का था ये सकाइटी का था कितना था एक लाग थीजार वह कितना पुराना था वह भी पुराना था अच्छा वहां से कौन आया था नहीं पुर्च दो गटना होई अच्छा आप ये चुपते रहें को बॉले बालेंबास मेंस में श्राइब आपके काउन थे पती थे क्या नाम था उनका बिदार से अच देखिए दीदार सिंग सनाफ बल्देव सिंग एक गोला तसील के रहने वाले थे इन्हों ने 30 नॉब्र और एक दिसंबर की रात में सुसाइट किया है जो बताया जा रहा है कि इनके पास कुल 4-6-2 एकर जमीन है कि माता पिता दोनों के पास जमीन थी दोनों की मिरत्य हो इसके आई जो इनके हिस्से आई है 4-6-2 एकर इनके हिस्से आई है इनके पिता ने पांच लाग शर्सट हजार रुपए का कर्ज ले रखा था इसके अलावा इन्हों ने भी किर्शी कार्यों के लिए 1,85,000 कर्ज लिया था तो कुल 7,42,000 का कर्ज था घर में इनके ट्रैक् जहां तक मुझे जानकारी है अभी तक सुसाइड नोट की बात नहीं आई है कोई आर्सी जारी नहीं हुए थी इनके पास जो बैंक का लोन था दो लोन बताये पिता के नाम था और एक इन्होंने खुद लिया था बताये जा रहा है कि बैंक के लोग इनसे संपर कर रहे थे है लगाता कि जो लोन लिया गया उसके किस्तें अदा की जाए है